हाँ फ्रेंड, स्वागत है हमारे इस YouTube channel Satish Chauhan study point में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग हिंदी कक्षा दस के अति महत्वपूर्ण टॉपिक अनुवाद ट्रांसलेट का अध्ययन करेंगे। इसके पहले वीडियो में हमने इसके पहले वीडियो में हमने अनुवाद का एक वीडियो भेज चुका है, जो हमारे channel Satish Chauhan study point की प्लेलिस्ट में जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो उसमें हमने तीन लकार बताया था, लट लकार, लोट लकार और विधिलिंग लकार। ठीक है, तो इस दो लकार में आप शेष लंग लकार और लृट लकार का इसमें हम लोग अध्ययन करेंगे। तो जिन लोगों ने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो वे हम उस वीडियो को जाकर देख लें। ठीक है, तो चलिए आज शुरुआत करिए करते हैं। तो अनुवाद बनाने का हमने नियम बताया था और इस वीडियो में भी हम अनुवाद कैसे बताएंगे, तो आप देखिए। सबसे पहले हमें कर्ता की जरूरत पड़ेगी। कर्ता नहीं, जो कार्य करता उसे कर्ता कहते हैं। देखिए ये पुरुष है, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। तो ऐसे ये पुरुष है, प्रथम पुरुष, ये है मध्यम पुरुष, ये है उत्तम पुरुष। ऐसे लेंगे तो एक वचन, ये द्विवचन है, बहुवचन। जिन शब्दों से एक व्यक्ति या वस्तु का बोध हो एक वचन, जिन शब्दों से दो व्यक्ति या वस्तु का बोध हो उसे द्विवचन, जिन शब्दों से बहुत सी दो या दो से अधिक वस्तुओं का होता है उसे बहुवचन। तो हम पढ़ेंगे लंग लकार। लंग लकार में भूतकाल होता है, पट धातु का रूप लिखा गया है। ठीक है, तो ये आप ध्यान दीजिए यहाँ। ठीक है, तो हमें पहले एक टॉपिक समझना है कि लंग लकार में भूतकाल में कैसे रूप चलता है कि अपठत, अपठताम, अपठन, अपठ, अपठतम, अपठत, अपठम, अपठाव, अपठाम। ये तो पट धातु का रूप है। क्या है? रूप। तो अब हम ऐसे कैसे बनाएंगे, चलिए जैसे एक हमारा एक थोड़ा सा समझ लीजिए कि भूतकाल की पहचान क्या है कि अंत में आएगा था, थी, थे, चाहे कार्य बीत चुका रहेगा, कार्य बीत चुका रहेगा। जैसे वह घर गया, तुम खाए। ठीक है, तो हमने एक उदाहरण लिया है कि राम पुस्तक पढ़ता है, राम पुस्तक पढ़ चुका था, यानी काम पूरा हो चुका है, तो भूतकाल है, तो भूतलकार भूतकाल में लंग लकार होता है। तो हम बनाएंगे, देखिए कैसे बनाएंगे। ये राम है तो राम का नाम, जो किसी का नाम रहेगा, पुरुष का नाम रहेगा तो उसका नाम लिखेंगे, अंत में विसर्ग लगा देंगे, ये संस्कृत बन जाएगा। ये संस्कृत बनाने का नियम है।
पुस्तक है तो पुस्तकम, ठीक है, ध्यान दीजिए। अंत में नपुंसक लिंग निर्जीव वस्तुएँ जो होती है उसके अंत में म जोड़ देते हैं तो उसका संस्कृत बन जाता है, ठीक। पढ़ यानी किसके माने होता है? तो पठ माने पढ़ाना, ठीक है। अब भाई देखिए राम एक है तो एक वचन का करता है, एक वचन का करता है तो एक वचन की क्रिया भी लगेगी। तो थोड़ा सा आप समझिए, anuvad बनाने का नियम क्या है कि जितनी नंबर का करता रहेगा उतने ही नंबर की क्रिया भी लगाते हैं। तो अगर यहाँ एक नंबर करता रहेगा तो अंत में त जोड़ेंगे, दो नंबर का रहेगा तो ताम, तीन नंबर का रहेगा तो सिर्फ न, चार नंबर का रहेगा सिर्फ विसर्ग जोड़ेंगे, पाँच नंबर का रहेगा तो तम, छः नंबर का रहेगा तो त। यहाँ हलंत के साथ रहेगा, यहाँ हलंत नहीं रहेगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ सिर्फ म, यहाँ आ की मात्रा के साथ व, आ की मात्रा के साथ म। तो अब थोड़ा सा यहाँ ध्यान और देना है, जब लंग लकार में रहेगा तो क्रिया के पहले सबसे पहले अ लगा देते हैं, क्योंकि लंग लकार है, ये नियम है। लंग लकार भूतकाल में कोई भी क्रिया लिखेंगे तो सबसे पहले क्रिया लिखने के बाद उसके पहले अ लगा देंगे, ठीक है ना। तो ये हो गया अपठ। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिए, राम एक है, राम एक है, एक वचन है, एक वचन है, यहाँ से एक, एक नंबर का करता हुआ तो एक नंबर की क्रिया लगी, तो अंत में क्या जोड़ेंगे? त, लेकिन हलंत के साथ रहेगा तो त जोड़ देंगे, ठीक। अब अगला प्रश्न देखते हैं, ठीक है, चलिए देखिए, करा सीता खाना खा ली। सीता लड़की का नाम है तो सीता लिख लेंगे, जब लड़की का नाम आएगा तो वही नाम लिख लेते हैं, विसर्ग नहीं लगाते हैं, संस्कृत हो जाते हैं। खाना का मतलब भोजन, तो भोजन का हो जाएगा भोजनम, क्या हो जाएगा? भोजनम। खाली अर्थात खाद माने क्या होता है? खाना। ये काम पूरा हो चुका है, भूतकाल है, तो क्रिया के पहले क्या लग जाएगा? अ। अब भाई सीता अकेली है तो अंत में क्या जोड़ देंगे? एक नंबर का करता है तो एक नंबर क्रिया तो अंत में त हलंत के साथ अखादत, ठीक है। तो अब देखिए, तुम लोग पढ़ लिए, तुम लोग पढ़ लिए, तो तुम लोग यहाँ से देखेंगे, तुम लोग, तुम सब या तुम लोग, छः नंबर करता है, छः नंबर क्रिया लगे तो अंत में त जोड़ देंगे, ठीक है। तो यहाँ से लिखेंगे तुम लोग की संस्कृत हो जाएगी यूयम, क्या होगी? यूयम। यू माने होता है तुम सब, यहाँ से आप इसे देख सकते हैं, ठीक है। तो इसे आप अच्छी तरह नोट करिएगा।
देखिए, युवम मिस तुम सब, तुम लोग होता है तो युवम पढ़ मिस पठ माने पढ़ना, यहाँ पढ़ लिया यानी काम पूरा हो चुका है तो क्रिया पहले अ जोड़ देंगे, क्या हो जाएगा अपठ। अब भाई छह नंबर का करता है तो अंत में क्या जुड़ जाएगा त, अपठत, लेकिन हलंत नहीं लगेगा क्योंकि हलंत लग जाएगा तो एक नंबर करता हो जाएगा। ठीक है, अब आगे देखते हैं। करा कि हम दोनों बाजार जा चुके, ठीक है, तो हम दोनों ये आठ नंबर करता है तो इसका संस्कृत होता है युवाम, तो हम युवाम यूयम, तो इसका हो जाएगा युवाम। ठीक है, युवाम मीन्स तुम दोनों, बाजार का होता है आपणम, आपणम। अब जा चुकी, गच्छ माने क्या होता है जाना, या गम माने क्या होता है जाना, तो दोनों से आप बना सकते हैं। ठीक है, अब जा चुके काम पूरा हो चुका है तो क्रिया पहले अलग जाएगा। इस आठ नंबर करता है तो आठ नंबर क्रिया के अंत में आ का मात्रा और वह जोड़ देंगे, आ का मात्रा और वह। ठीक है, आगे देखिए, करा कि नेहा भोजन पका रही थी, तो नेहा लड़की का नाम है तो लिख देंगे नेहा, विसर्ग नहीं लगाएंगे। भोजन का भोजनम, पच माने होता है पकाना। ठीक है, पच माने पकाना। अब देखिए थी है यानी काम पूरा है, भूतकाल है तो क्रिया पहले अ जुड़ जाएगा। नेहा एक लड़की है तो अंत में क्या जुड़ जाएगा, एक वचन करता है इसलिए एक नंबर क्रिया तो अंत में त हलंत लग जाएगा। ठीक है, अब आगे देखिए, करा राहुल घर पढ़ रहा था, राहुल घर पढ़ रहा था, तो राहुल लड़का इसलिए अंत में विसर्ग लग जाएगा। घर का संस्कृत गृहम, पठ माने पढ़ना, अब पढ़ रहा था काम पूरा हो चुका है तो अ, ठीक है, अब भाई राहुल एक है तो अंत में त हलंत लगा देंगे। ठीक है, अब आगे देखते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे लिरिट लकार। हमने इधर पढ़ लिया ना लंग लकार भूतकाल, अब हम लोग पढ़ेंगे लिरिट लकार। लिट लकार में होता है भविष्य काल। भविष्य काल की पहचान है कि अंत में आएगा गा गी गे, करता यही सब रहेगा लेकिन क्रिया बदलेगी अब। तो इसका रूप एक बार पढ़ के आपको समझा दे रहे हैं। पठिष्यति पठिष्यत पठिष्यन्ति, पठिष्यसि पठिष्यत पठिष्यत, पठिष्यामि पठिष्याव पठिष्याम। ठीक है, तो अब इसमें आप थोड़ा समझिए, एक नंबर का करता रहेगा तो आधा स, ये छोटी की मात्रा सबके साथ लगेगी। ठीक है, ध्यान देना है, छोटी की मात्रा सबके साथ। इस्यत इस्यन्ति, या इस्यसि इस्यथ इस्यथ, इस्यामि इस्याव इस्याम, छोटी की मात्रा सब में लगेगी। तो हम इसको अब बता दे रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा।
करा तुम लोग, तो यहाँ से देखिए तुम सब या तुम लोग की संस्कृत क्या होती है, यूयम। तो लिख सकता हूँ तुम लोग की संस्कृत क्या हो जाएगी, यूयम। अब देखिए ये पढ़ोगे भविष्य काल है ना, तो भविष्य काल के लिए ये क्रिया चलेगी। तो तुम लोग का हो गया यूएम, प्रश्न का होता है प्रश्नम, क्या होता है प्रश्नम, ठीक। पढ़ोगे यानी पठ माने पढ़ना। अब ध्यान दीजिए, तो जब ये रहेगा जो धातु लिखेंगे उसके बाद क्या हम में सब इस्यत, तो हाई तुम लोग कितने नंबर करता है, वही छः नंबर का है, तो छः नंबर के अंत में ई आधा स यथ, तो छोटी का मात्रा आधा स य थ हो गया पठिष्यत। छोटी ई जो है ना, ई हमेशा लगेगी इस पूरे लकार में, तो इसका आप ध्यान देंगे। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। देखिए राम और श्याम गीत गाएंगे, गाएंगे भविष्य में बात की कर रहा है तो लिट लकार भविष्य काल है। देखिए राम लड़के का नाम है तो राम का नाम लिख लीजिए, अंत में विसर्ग लगा दीजिए। ये श्याम लड़के का नाम है तो श्याम का नाम लिख दीजिए। ये और जो है इसका संस्कृत यहाँ लिखेंगे च होती है, हमेशा तीसरे नंबर पर लगाते हैं, ये भी विसर्ग रहेगा। या रहता तो वाह लिख देते, क्योंकि या की संस्कृत वाह होती है। गीत का होता है गीतम, ठीक है, गीत का होता है गीतम। गाएंगे, गाय माने होता है गाना। अब ध्यान से देखिए हमें इससे जोड़ना है ना, पहले ही ई का मात्रा लगा देंगे तो हो जाएगा गाई, ठीक है। लेकिन ये दो नंबर करता है तो दो नंबर में आधा स, ई का मात्रा आधा स य त और विसर्ग, तो आधा ई का मात्रा हो गई आधा स य त और विसर्ग हो गया राम श्याम च गीतम गायिष्यतः, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, इसी का है, करा कि बच्चे पुस्तक खरीदेंगे, बच्चे यानी बालके, पुस्तक का होता है पुस्तकम, पुस्तकम, ठीक है। खरीदेंगे तो क्रय माने खरीदना, छोटी का मात्रा क्रयी, आधा स य और ती क्रयिष्यति। हम लोग चित्र देखेंगे, हम लोग का संस्कृत वयम, हम लोग का संस्कृत वयम। चित्र का होता है चित्रम, चित्रम, चित्र चित्रम, चित्र का होता है ना चित्रम। तो इसको आप तब क्या होगा आगे देखिए, करा कि हम लोग चित्र देखेंगे, वयम चित्रम। दृश्य या पश्य माने होता है देखना, दृश्य या पश्य माने क्या होता है देखना। तो दृश्य हम बनाएंगे तो यहाँ छोटी का मात्रा लग जाएगी, हो जाएगा दृश्य, ठीक है। ये नौ नंबर करता है तो अंत में क्या जुड़ जाएगा, आधा स या म, तो आधा स या म हो गया वयम चित्रम दृश्याम, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है, चलिए वे लोग अपने घर जाएँगे, तो वे लोग का संस्कृत ते, अपने का होता है स्वयं, घर का होता है गृहम, जाएँगे गच्छ या गम माने जाना, ठीक है। तो ये वे लोग तीन नंबर का करता है, वे लोग तीन नंबर करता है तो तीन नंबर की क्रिया लगेगी, अंत में छोटी का मात्रा हो जाएगी, आधा स य आधा न और ती, जो गच्छिष्यन्ति, गच्छिष्यन्ति। देखिए रोहन और सोहन अपनी गाय खरीदेंगे, तो रोहन लड़का है तो रोहना, सोहन लड़का है तो सोहना, और का संस्कृत च, अपनी का स्वयं, गाय का धेनु, धेनुआ, क्रय माने खरीदना, छोटी की मात्रा क्रयी, ये दो नंबर का है तो आधा स य त और विसर्ग क्रयिष्यत, ठीक है। अब इसका लास्ट क्वेश्चन है, राधा और सीता पानी पिएँगी, तो राधा लड़की का नाम है तो लिख लीजिए राधा सीता, तो ये विसर्ग नहीं लगेगा क्योंकि लड़की का नाम है, सीता है तो सीता, और की संस्कृत हमेशा तीसरे नंबर पर जो च होती है पानी का होता है जलम, और पीब माने होता है पीना, पीब माने पीना, तो छोटी की मात्रा लग जाएगी पीबी, दो नंबर करता है तो आधा स य त और विसर्ग। तो ये हो गया हमारा भविष्य काल लिट लकार कंप्लीट। तो दोस्तों यदि वीडियो आपको समझ में आई होगी तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।